हेलो हाय फ्रेंड, मैं बिट्टू तिवारी फ्रेंड्स आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। इससे पहले फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं CSIR NET दिसंबर 2019 पार्ट बी का क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 13। ये क्वेश्चन आपका कॉम्प्लेक्स एनालिसिस का क्वेश्चन है, बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है। CRE question means Cauchy Riemann equation आपको चेक करना है, एनालिटिक फंक्शन चेक करना है, कंटिन्यूअस फंक्शन चेक करना है, ठीक है। तीन चीजें यहाँ पे चेक करनी है। पहले क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या कह रहा है, for z belongs to complex number, z आपका कहाँ से है, कॉम्प्लेक्स नंबर से है। लेट एफ जेड, आपको एक ऐसा फंक्शन दिया गया है जो कि यहाँ से इस तरीके से डिफाइंड है, ठीक है। Then which of the following statement is false statement, इनमें से आप बताइए कि कौन सी स्टेटमेंट आपकी ऐसी है जो कि आपकी रॉन्ग स्टेटमेंट है, ठीक है। जब भी आपको फॉल्स स्टेटमेंट पूछे तो वहाँ पे आप अंडरलाइन कीजिए ताकि आपको ये पता चले कि आपको फॉल्स स्टेटमेंट ही बतानी है। अदरवाइज आपने कोई एक ऑप्शन चेक किया वो ट्रू हुआ तो आप ये मान के चलते हो कि वो ट्रू हो चुका, उसी को हम पिक कर लेंगे, और आप इस चीज़ को भूल चुके होते हो कि आपको क्वेश्चन के अंदर फॉल्स स्टेटमेंट पूछी है, ठीक है। आप सिंगल चॉइस को क्वेश्चन को देखते हुए एक ऑप्शन आपको ट्रू मिल चुका उसी को आप पिक कर दिए, ठीक है। बट यहाँ पे पूछा क्या है, which of the following statement is a false statement, okay. First option कहता है F Z is a continuous everywhere, जो आपका फंक्शन एफ जेड है ये आपका एवरीवेयर कंटिन्यूअस है। F Z is not analytic any in any neighbourhood of zero, जो आपका फंक्शन है वो आपका एनालिटिक नहीं है कहाँ पे, जीरो के नाइबरहुड के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे कहता है z into f of z satisfies the Cauchy Riemann equation at zero, जो आपका z into F Z है वो आपको क्या करता है, Cauchy Riemann means C R equation को सेटिस्फाई कर रहा है किसके ऊपर, एट the point zero पे। फोर्थ ऑप्शन में कहता है जो आपका फंक्शन एफ जेड है वो एनालिटिक है in some open subset of complex number, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हम इसको ऑप्शन के अकॉर्डिंग चेक करने की कोशिश करते हैं। पहले ऑप्शन नंबर थर्ड पे आइए, क्या है ऑप्शन नंबर थर्ड पे आइए, z into f of z, f of z की वैल्यू कितनी है, z conjugate का स्क्वायर बाई में z, z into z conjugate का स्क्वायर बाई में z, और ये आपका z से z cancel out हो जाएगा, z conjugate का स्क्वायर होगा। और z conjugate की वैल्यू क्या होती है, x minus iota into y का होल स्क्वायर, ये आपको मिलेगा x square minus y square, और यहाँ से आपको minus two iota x y. यहाँ से आप क्या करेंगे, इस z into F Z का इसको आप नाम दे दीजिए कैपिटल एफ जेड, ये आपको मिल गया। अब इसके अंदर जो है आप रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट मान लेते हैं कि कैपिटल एफ जेड का जो रियल पार्ट है वो आपको क्या है, u x y is equals to x square minus y square and v x y is equals to आपको क्या मिल रहा है, minus two x y. You की वैल्यू भी आपको मिल चुकी है, वी की वैल्यू भी मिल चुकी है। अब आपका सी आर इक्वेशन क्या होता है, मीन्स काशी रहमान इक्वेशन क्या होता है, वो आपको होता है u x is equals to v y और यहाँ से u y is equals to minus का we x. ऐसा मिलना चाहिए कहाँ पे, एट the point zero, मतलब x is equals to zero, y is equals to zero. At zero का मतलब ये होता है कि जीरो जीरो क्या है, जीरो जीरो, क्योंकि टप्पल के अंदर काम चलाया गया है एक्स और वाई के अंदर, और एक्स की वैल्यू भी जीरो, वाई की value zero at the point zero. Zero point आपका कहाँ पे होता है, जिसके अंदर जो आपका एक्स वाई प्लेन में एक्स भी जीरो हो वाई भी जीरो हो, है ना, तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे काम किया जाएगा। और यहाँ पे you x करेंगे आपको मिलेगा टू एक्स, और यहाँ से वी वाई करेंगे तो आपको मिलेगा माइनस टू एक्स। अब यहाँ से आप करेंगे क्या, यू वाई, यू वाई की वैल्यू क्या होगी, minus two y is equals to minus v x, यहाँ से आपको मिलेगा प्लस हो जाएगा टू इंटू वाई, ठीक है। अब यहाँ पे ये चीज़ें, अब देखिए पॉइंट क्या है, जीरो जीरो पे चेक करना है, क्या ये इक्वलिटी है, यस। जब आप x की वैल्यू जीरो करेंगे तो zero is equals to zero होगा, और जब zero is equals to zero यहाँ पे भी हो जाएगा। मतलब ये रहा कि एट the point zero पे जो आपका function z into f z है वो आपका क्या कर रहा है, काशी रहमान इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ से ये तो आपका ट्रू ऑप्शन है, बट आपको बताना क्या है, रॉन्ग ऑप्शन बतानी है, ठीक है। अब यहाँ पे आइए ऑप्शन नंबर फर्स्ट के ऊपर, क्या है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट के ऊपर। अब एनालिटिक का मतलब क्या होता है, एनालिटिक का मतलब एक ऐसा फंक्शन जो आपका कंटिन्यूअस हो, डिफरेंशिएबल हो, और जिस पॉइंट के ऊपर आपका कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल है उस पॉइंट के नाइबरहुड के अंदर भी यदि आपका क्या हो जाए डिफरेंशिएबल। पहले देखिए पॉइंट है आपके पास, ठीक है, और इस पॉइंट के ऊपर आप एनालिटिक बोलना चाहते हो तो ये क्या होना चाहिए, कंटिन्यूअस होना चाहिए इस पॉइंट के ऊपर फंक्शन आपका, फंक्शन आपका डिफरेंशिएबल होना चाहिए इस पॉइंट पे, और फंक्शन के जो है इस पॉइंट के नाइबरहुड के अंदर भी डिफरेंशिएबल होना चाहिए। यदि ऐसा होगा तो वो फंक्शन आपका एनालिटिक फंक्शन कहलाएगा, ठीक है। F z is not analytic in any neighbourhood of zero, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एफ ऑफ जेड, अब इसको भूल जाइए, Z into f z के बारे में नहीं कहा है, सिर्फ और सिर्फ एफ जेड फंक्शन के बारे में कहा गया है। चलिए ऑप्शन नंबर थर्ड तो आपका ट्रू ऑप्शन है। अब आइए ऑप्शन नंबर फर्स्ट और सेकंड और फोर्थ पे, ठीक है। देखिए एफ जेड के ऊपर इन्होंने भी वर्क किया है, एफ जेड के ऊपर इन्होंने भी वर्क किया है। चलिए एफ जेड उठाते हैं पहले। F of z is equals to क्या है, जेड कॉन्जुगेट का स्क्वायर बाई में आपको जेड मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप रियल और इमेजिनरी पार्ट उठाइए। रियल पार्ट आपको कैसे मिलेगा, जेड का कॉन्जुगेट। जेड कॉन्जुगेट का मतलब x plus iota into y का होल स्क्वायर अपॉन आपको मिल जाएगा यहाँ से आपको x plus iota y, और ये आपका पॉजिटिव का नहीं बल्कि किसका होगा, नेगेटिव का आयोटा हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से आप क्या करेंगे, x minus iota y से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि नीचे आपको जो है इमेजिनरी पार्ट नहीं रखना है, नीचे आपका हमेशा रियल पार्ट होना चाहिए। यहाँ से आपको क्या मिलेगा, चलिए इसको हम अभी हमने इसका किया था जो कि आपको मिला था x square minus y square minus two iota x y, और यहाँ से आपको x minus iota y upon आपको मिल जाएगा एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा x square minus iota square की वैल्यू माइनस वन, मतलब एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे मल्टीप्लाई इसके हर एक एलिमेंट से कीजिए और रियल और इमेजिनरी पार्ट इसका बताइए, ठीक है। इसका जो रियल पार्ट होगा you x Y, इस एफ जेड का रियल पार्ट अब हम ले रहे हैं you x Y, ये आपको कितना मिलेगा, यहाँ से आप एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे x cube minus x into y square, और यहाँ से आप करेंगे आयोटा आएगा, और फिर इसका प्रोडक्ट इसके साथ आयोटा, इसका प्रोडक्ट इसके साथ आयोटा, और इसका प्रोडक्ट इसके साथ करेंगे तो आयोटा हट जाएगा। आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस का वन हो जाएगी और माइनस माइनस आपका ऑलरेडी पॉजिटिव रहेगा, और ये आपका माइनस फिर से हो जाएगा minus two x y square upon x square plus y square. V x y की वैल्यू आप कैसे देखेंगे, इमेजिनरी पार्ट का कोफिशिएंट है ना, इमेजिनरी पार्ट कौन कौन देगा, देखिए ये आपका इमेजिनरी पार्ट देगा, मीन्स आपको minus two x square y, और ये आपका इसके साथ और इसके साथ इमेजिनरी पार्ट देगा, ये आपको मिलेगा minus x square y plus y की power three upon x square plus y square, ठीक है। यू की वैल्यू मतलब रियल पार्ट आपने देख लिया, वी की वैल्यू मतलब इमेजिनरी पार्ट आपने देख लिया, ठीक है। फंक्शन एफ जेड का रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट आपने इवेल्युएट कर लिया है, ठीक है।
अब यहाँ पे देखिए आपको क्या है, फंक्शन आपका कंटिन्यूअस एवरीवेयर। देखिए ऊपर आपका कैसा है, पॉलिनोमियल है और every polynomial is continuous everywhere. नीचे भी आपका पॉलिनोमियल है, every every polynomial is continuous everywhere, ठीक है। तो यहाँ से आपके ये पॉलिनोमियल है तो इसलिए ये क्या होगा आपका कंटिन्यूअस एवरीवेयर होगा। क्या है, कंटिन्यूअस एवरीवेयर। सिमिलरली ये भी आपका क्या हो जाएगा, कंटिन्यूअस एवरीवेयर। क्या है, कंटिन्यूअस एवरीवेयर। और F Z is equals to क्या है, U plus iota into V. यहाँ से ये आपका कंटिन्यूअस एवरीवेयर है, ये आपका कंटिन्यूअस एवरीवेयर है। रियल और इमेजिनरी पार्ट यदि आपके कंटिन्यूअस एवरीवेयर है तो उसके अकॉर्डिंग आपका फंक्शन भी क्या हो जाएगा, कंटिन्यूअस एवरीवेयर हो जाएगा। और ये कहता है कि F Z is continuous everywhere, yes true statement है ये तो, ये रहा आपका ट्रू। बतानी आपको क्या है, ध्यान में रखिए, फॉल्स स्टेटमेंट आपको बतानी है। चलिए अब आपका वर्क ये रहा कि सेकंड को और फोर्थ में आप डिसीजन लीजिए कि कौन ट्रू है और कौन आपका फॉल्स स्टेटमेंट है, ठीक है। फर्स्ट और थर्ड तो आपका ट्रू स्टेटमेंट है, अब सेकंड और फोर्थ पे आते हैं और इनको चेक करेंगे कि कौन सी स्टेटमेंट हमारी ट्रू स्टेटमेंट है और कौन सी स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग स्टेटमेंट है। अब यहाँ पे कहता है F Z is not analytic in any neighbourhood of zero. जो आपका फंक्शन है वो आपका एनालिटिक नहीं है, कहाँ पे, अपने नाइबरहुड के अंदर। नेबरहुड के अंदर का मतलब क्या है, F Z is not analytic in any neighbourhood of zero. F Z का आपने क्या है, पहले ये कंटिन्यूअस तो है, अब इसको क्या करना है, डिफरेंशिएबल चेक करना है। क्या है, डिफरेंशिएबल चेक करना है। और डिफरेंशिएबल कोई फंक्शन होगा तो इसका मतलब ये होगा कि वो आपके C R equation, Cauchy Riemann equation को सेटिस्फाई करेगा। इसका मतलब ये है कि इसके अकॉर्डिंग भी आप चेक कर लीजिए कि क्या ये आपका u x is equals to v y है और यहाँ पे u y is equals to minus v x है। जीरो को छोड़ करके कोई भी अलग पॉइंट लेकर के वहाँ पे चेक कर सकते हो आप, ठीक है। यहाँ से कहता है F Z is not analytic in any neighbourhood of zero. Zero के नाइबरहुड के अंदर, जीरो का नाइबरहुड क्या है, मान लीजिए जीरो का नाइबरहुड आप जीरो जीरो लिए हो और जीरो का नाइबरहुड आप जीरो पॉइंट वन ले लीजिए या फिर जीरो पॉइंट वन ले लीजिए, ठीक है, इस तरीके से भी आप ले सकते हो, या फिर जीरो पॉइंट जीरो वन। नाइबरहुड का मतलब छोटे से छोटा, उसके जितना नियरर हो सकते हैं, ठीक है, वो भी उसका नाइबरहुड होगा, या फिर उससे थोड़ा बड़ा ले लेंगे तब भी उसका नाइबरहुड होगा। अब जितना नियरर लेंगे उसी के अकॉर्डिंग आपको कंफर्म हो जाएगा कि कौन सा ट्रू है या फिर कौन सा रॉन्ग है, ठीक है। अब यहाँ पे जीरो का नाइबरहुड लेना है, पहले इसको जो है कहीं पे हम लिखते हैं, फिर हम चेक करेंगे इसको you x, और यहाँ पे चेक करेंगे क्या you x आपका वी वाई के इक्वल है या नहीं है।
यदि नहीं होगा तो ये ऑप्शन ट्रू हो जाएगा, यदि ऐसा हो जाएगा मतलब सी आर इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा तो हम अपना आगे का वर्क करेंगे, ठीक है। डिफरेंशिएबिलिटी चेक करेंगे, डिफरेंशिएबिलिटी चेक करने के बाद उसके नेबरहुड में फिर से डिफरेंशिएबल देखेंगे, तभी हम यह डिसाइड कर सकते हैं कि यह आपका एनालिटिक है अपने नेबरहुड में। या फिर हम ये जो है कि इस ऑप्शन को यदि हम ट्रू कर देते हैं या फिर हम इस ऑप्शन को रॉन्ग कर लेते हैं तो एक ही ऑप्शन आपका बचेगा, वो आपका ट्रू हो जाएगा। मीन्स सेकेंड और फोर्थ में आपको डिसीजन लेना है कि कौन सी आपकी ट्रू स्टेटमेंट है और कौन सी स्टेटमेंट आपकी रॉन्ग स्टेटमेंट है, ठीक है। तो पहला काम आपका ये है कि ये आपका जो u है जो v है इसके अंदर आप काशी रहमान इक्वेशन चेक कीजिए सेटिस्फाई है या नहीं है। कहाँ पे, जीरो पे नहीं, जीरो के नाइबरहुड में, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे करते हैं, You x कीजिए, इसका क्या हो जाएगा, X square plus Y square का whole square, X square plus Y square, और यहाँ से आपको जो है इसका x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंसिएशन, तो ये आपको मिल जाएगा three x square minus y square minus two y square, और यहाँ से आपको मिल जाएगा minus x cube minus x y square minus two x y square, और यहाँ से आपको जो है नीचे वाले को टू एक्स हो जाएगा, और यहाँ से मिलेगा आपको क्या, चलिए अभी छोड़िए इसको, x की वैल्यू जीरो रख दीजिए, y की वैल्यू जीरो पॉइंट वन रख दीजिए, ठीक है। तो x की जब आप जीरो रखेंगे या फिर y की ही आप जीरो रख दीजिए, y की वैल्यू मान लीजिए आपने जीरो रखा, किसके ऊपर आप चेक करना चाहते हो, जीरो पॉइंट वन और जीरो के ऊपर, है ना, ये आपका जीरो का नाइबरहुड है मान लीजिए। तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, यहाँ से आपको मिल रहा है y की वैल्यू जीरो, मतलब ये टर्म आपकी जीरो और ये भी आपका जीरो, फिर ये आपका जीरो, ये भी आपका जीरो, ठीक है। अब यहाँ से भी आपका ये भी जीरो, अब यहाँ से आपको क्या मिलेगा, three x raise to power four minus x raise to power three by x raise to power four. यहाँ से आपको जो है zero point one raise to power four, तो यहाँ से आपको जो है three into zero point one की पावर फोर और minus zero point one power three common लेके कैंसिल आउट कर देते हैं, है ना। तो यहाँ से आपको three x minus one by x raise x मिलेगा, ठीक है। पावर थ्री तो कैंसिल आउट हो जाएगी। यहाँ से आपको three zero point three minus one by zero point one, ये आपको कितना मिलेगा, जीरो पॉइंट वन में से हटाना है तो यहाँ से आपको नेगेटिव का मिलेगा कितना, minus zero point seven upon zero point one. चलिए ये आपको माइनस का सेवन मिल रहा है, क्या है, माइनस का सेवन, ठीक है। अब यहाँ पे यू वाई कीजिए, क्या है, you x की जो वैल्यू है ये आपको कितनी मिल रही है, जीरो माइनस का सेवन मिल रही है, ठीक है।
एक सेटिस्फाई नहीं तो हम आगे चेक भी नहीं करेंगे। क्या है, एक ही कंडीशन, मतलब ये यदि आपका सेटिस्फाई नहीं हुआ तो इसको चेक करने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सेटिस्फाई होती तो दोनों होती, तब हम अपना आगे का वर्क करते। जब यही फेल हो जाएगी, एक ही कंडीशन फेल है तो दूसरा चेक करने का कोई मतलब ही नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पे you x हो चुका, यू वाई पे आइए, वाई के रिस्पेक्ट में, एक मिनट, you x तो वी वाई के चेक करना है ना, चलिए बी वाई कर देते हैं। वी वाई, वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो यहाँ से आपको x square plus y square का होल स्क्वायर, और यहाँ से आपको मिलेगा x square plus y square, और यहाँ से वाई के रिस्पेक्ट में हो रहा है minus two x square minus x square plus three into y raise to power two, और यहाँ से आपको मिलेगा minus minus two x square y minus x square y plus y की पावर थ्री, और यहाँ से आपको टू वाई हो जाएगा क्योंकि वाई के रिस्पेक्ट में हो रहा है। ठीक है, अब y की वैल्यू है क्या, y की वैल्यू जीरो है, मतलब ये आपका जीरो, ये भी आपका जीरो, अब यहाँ पे ये भी आपका जीरो, ये भी आपका जीरो, यह भी आपका जीरो, मतलब ये क्वांटिटी टोटल आपकी जीरो, यहाँ से ये भी आपका जीरो। अब यहाँ पे minus two minus one minus का three, minus three x raise to power four by x raise to power four. ठीक है, ये आपको कितना मिल रहा है, माइनस का थ्री मिल रहा है। वी वाई की वैल्यू कितनी है, माइनस का थ्री। क्या जो माइनस का थ्री है आपका माइनस फोर के इक्वल है? नहीं। क्या है, माइनस का थ्री आपका माइनस फोर के इक्वल नहीं है। जब इक्वल नहीं है मतलब ये है कि सी आर इक्वेशन की पहली कंडीशन ही फेल है, तो इसको चेक करने का कोई भी बेनिफिट नहीं है। आप जस्ट ये बोलिए कि जब ये सी आर इक्वेशन को डायरेक्ट बोलिए कि ये आपके जो है not satisfy C R equation, जब ये सी आर इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं है तो ये आपका एनालिटिक भी नहीं होगा। मतलब ये होगा कि जो है एनालिटिक होने के लिए सी आर इक्वेशन सेटिस्फाई होना चाहिए। जब सी आर इक्वेशन फेल है तो आप डायरेक्ट ये बोलेंगे कि ये फंक्शन आपका एनालिटिक भी नहीं है। ठीक है, कहाँ पे, जीरो के ऊपर नहीं, जीरो के नाइबरहुड में। देखिए कहता है नाइबरहुड ऑफ जीरो, जीरो के नाइबरहुड मीन्स उससे नियरर हमने नंबर लिया zero, zero point one comma zero, ये पॉइंट आपने जीरो जीरो का नाइबरहुड लिया है। ठीक है, तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, ये आपका फेल होगा, एनालिटिक नहीं होगा क्योंकि सी आर इक्वेशन सेटिस्फाई नहीं है। और ये कहता है F Z is not analytic in any neighbourhood of zero, जो आपका फंक्शन है वो आपका एनालिटिक नहीं है जीरो के नाइबरहुड के अंदर। ये तो ट्रू स्टेटमेंट है जो कि आपने अभी देख लिया है, ये आपका ट्रू स्टेटमेंट है। आपने क्या देखा कि पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे ऑप्शन में से तीन स्टेटमेंट आपकी ट्रू स्टेटमेंट हो चुकी है, तो जो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ मतलब जो फोर्थ स्टेटमेंट होगी वो कैसी होगी, वो आपकी फॉल्स स्टेटमेंट ही तो होगी, क्योंकि क्वेश्चन आपका सिंगल चॉइस क्वेश्चन है। तीन ऑप्शन को आपने इजीली देख लिया है कि तीन ऑप्शन आपके ट्रू ऑप्शन है, और यहाँ से आपका जो फोर्थ ऑप्शन है ये कैसा हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। और आपको बताना क्या है, फॉल्स स्टेटमेंट बतानी है। तो ये आपकी जो फोर्थ वाली स्टेटमेंट है वो कैसी स्टेटमेंट है, ये आपकी फॉल्स स्टेटमेंट है। ये कहता है F Z is analytic In some open subset of C. ये जो है आपका क्या है, ओपन सबसेट ही तो है, क्या है, ओपन है, और किसका है, कॉम्प्लेक्स नंबर का। जो 0.1 है क्या कॉम्प्लेक्स नंबर में है? यस। तो ये कहता है कि एफ जेड आपका एनालिटिक है, कहाँ पे, in some open subset of complex number. Yes, ये तो आपकी कैसी स्टेटमेंट है, ये एनालिटिक नहीं हो रहा और ये कहता है कि एनालिटिक हो रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका यही स्टेटमेंट रॉन्ग स्टेटमेंट है। आपसे पूछा क्या है, फॉल्स स्टेटमेंट। फॉल्स जब पूछा है तो आपका कौन सा ऑप्शन ट्रू हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ ट्रू हो जाएगा। F Z is analytic in some open subset of complex number, fourth option आपका ट्रू हो जाएगा। ठीक है, पूछा फॉल्स है, ट्रू कौन लिखेंगे आप, ऑप्शन नंबर फोर्थ को। जब आप ऑप्शन नंबर फोर्थ को पिक करेंगे तो आपको कितने मार्क मिलेंगे, थ्री मार्क मिल जाएंगे इजीली। ठीक है, ये क्वेश्चन आपका कहाँ का था, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस का था, कंटिन्यूअस फंक्शन चेक करना था और डिफरेंशिएबिलिटी चेक करनी थी एनालिटिक फंक्शन और नाइबरहुड। ठीक है, नाइबरहुड के अंदर एनालिटिक, बस यहाँ पे तीन ही चीज़ों के ऊपर वर्क करना था। यदि तीन चीज़ें आपको पता थी तो उसके लिए जो है ये क्वेश्चन बिल्कुल इजी क्वेश्चन था और ऐसे ही आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहिए था। ओके।